Puri में जगन्नाथ देव जी के 56 भोग में से मैंने आज एक और भोग बनाया है जिसको कहते हैं Kanika bhog. तो फ्रेंड्स, इसको मैंने बनाने की कोशिश की है। जिन फ्रेंड्स को इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है वो जरूर मेरी ये रेसिपी देखिए और इस भोग को बनाइए और भगवान श्री जगन्नाथ जी के सामने इसको निवेदन कीजिए। यहाँ मैंने गोविंदो भोग चावल ले लिया है 1 कप। इसको मैं अब पानी डालकर अच्छे से 2-3 बार वॉश करूंगी। वॉश करने के बाद इसको हाफ एन आवर मतलब 30 मिनट्स के लिए इसको मैं रख लूंगी, मतलब इस तरह से ही छोड़ दूंगी ताकि चावल अच्छे से जो है वो भीग जाए। इससे पुलाव जो है वो और अच्छा ही बनता है। यहाँ मैं 1 टीस्पून घी ला दे रही हूँ। यहाँ मैं थोड़े से गरम मसाले डालूंगी। तो सबसे पहले तेज पत्ता डाल रही हूँ और 4 लौंग डाल दूंगी, 2-4 काली मिर्चें डाली है और यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा सा दालचीनी और डाला है 2 छोटी इलायची। 1/4 कप मैं यहाँ पर काजू ले ले रही हूँ, 1/4 कप किशमिश। इसको इसके साथ ही थोड़ी देर तक फ्राई कर लेना है। मेरे चैनल में जाकर आप लोग अगर देखिएगा तो मैंने भगवान जगन्नाथ जी के 56 भोग में से कुछ भोग जो है अपलोड किया है। जो लोग पुरी में गए होंगे उनको तो प्रसाद का टेस्ट पता ही है कि प्रसाद बहुत ही खाने में टेस्टी होता है, पर जो लोग नहीं गए हैं वो लोग मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से प्रसाद को बनाया है। तो देखिए ड्राई फ्रूट्स जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैंने जो चावल भिगोए थे उसको मैंने अच्छे से छान लिया है। आप देख ही रहे हो कि बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें। तो अब इसको मैंने गैस का फ्लेम जो है वो थोड़ा सा स्लो कर दिया है और इसको अच्छे से फ्राई कर लूंगी।
चावल जब फ्राई हो जाते हैं तो यहाँ पर मैंने 1/4 टीस्पून नमक डाला है। आप अपने अनुसार जितना चाहते हैं आप डाल सकते हो। तो फिर इसको फिर से एक बार मिक्स कर देना है। गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल ही स्लो रखा है। मैंने यहाँ गोविंदो भोग चावल का यूज किया है, राइस का। आप जो है नॉर्मल जैसे अच्छा वाला जो बासमती चावल आता है उसका यूज भी कर सकते हो। अब जैसे ये भुन जाता है तो यहाँ पर मैंने 1/4 कप जो है चीनी लिया है वो डाल दे रही हूँ। अब इसको भी अच्छे से फ्राई कर लूंगी चावलों के साथ। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज कैसी लगती है कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखा करिए। अगर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे तो ही मुझे पता चलेगा कि मैं आगे और कौन कौन सी रेसिपीज बनाकर आप लोगों को शेयर करूं। यहाँ देखिए ये फ्राई हो चुका है अच्छे से। तो अब मैं पानी डालूंगी। मैंने 1 कप गोविंदभोग राइस लिया था, इसलिए 2 कप पानी डाल रही हूँ। अब इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और गैस का फ्लेम जो है मैंने स्लो टू मीडियम रखा है। 5 मिनट के लिए ढककर इसको पकाऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए 5 मिनट हो चुका है, एक बार देख लेती हूँ। और फिर से इसको मैं 5 मिनट के लिए ढककर रखूंगी। फ्रेंड्स 5 मिनट बाद फिर से देख लेती हूँ। फिर थोड़ी एक बार और चला देती हूँ मैं करछी। दालचीनी का 1/4 टीस्पून मैंने डाला है, मतलब पाउडर डाला है। और इलायची का 1/4 टीस्पून मैं इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। एक बार इसको फिर से मिक्स कर दूंगी। अब इसको ढकने की जरूरत नहीं है, इसी तरह से खुले में मैं 5 मिनट और पकाऊंगी इसको। तो फ्रेंड्स देखिए और 5 मिनट हो चुका है। तो मैंने इसको टोटल 15 मिनट पकाया है। देखिए इसमें जरा सा भी अब पानी नहीं है। यहाँ मैं 1 टीस्पून घी और इसमें डालती हूँ।
इसको मिक्स कर दूंगी। अब गैस का फ्लेम जो है बंद कर दे रही हूं। अब इस तरह से करीबन 10 मिनट तक मैं इसको ढक कर रखूंगी। फ्रेंड्स देखिए, और 5 मिनट हो चुका है। तो देखिए बनकर बिल्कुल ये तैयार है। अब मैं आप लोगों को भोग जो है सर्व करके दिखा रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये जो भोग है ये बहुत ही इजी है। इसको Kanika bhog कहते हैं। आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो, आपको अगर ये रेसिपी ठीक लगी हो तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा और मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा कि ये भोग आप लोगों को कैसा लगा। फ्रेंड्स देखिए, भोग बनकर बिल्कुल तैयार है और मैंने इसको सर्व कर लिया है। जिन फ्रेंड्स को इस भोग के बारे में नहीं पता है वो जरूर मेरी ये रेसिपी देखिए और जरूर ट्राई कीजिए और मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और नीचे जो बेल आइकन है उसको अगर आप क्लिक कर देंगे तो डेली मैं जो भी रेसिपीज की वीडियो अपलोड करती हूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी।